हेलो दोस्तों, मैं हूं प्रथमेश रंजनी और मैं आप सभी का pw sarkari exam चैनल के ऊपर बहुत बहुत स्वागत करता हूं। सोचिए, एक दिन आप अपने बैंक में अपना ही पैसा निकालने के लिए जाते हैं। जी हां, ये वही पैसा है जो आपने पूरी जिंदगी सेविंग्स के थ्रू जमा किया है। आपकी सारी जमा पूंजी उसी बैंक के अंदर है। जब आप उस बैंक के अंदर अपना पैसा निकालने के लिए जाते हैं तो आप देखते हैं कि आपकी ही देश की सरकार ने उस बैंक के बाहर टैंकों की तैनाती कर दी है, और वो टैंकों की तैनाती इसलिए की गई है ताकि आप उस बैंक के अंदर ना जा पाए। सुनने में थोड़ी सी हैरानी होती है, बट हाँ, ये इंसिडेंट हुआ है चाइना के अंदर। रिसेंटली ही कुछ ऐसी वीडियो क्लिप्स और कुछ ऐसे फोटोज आपने देखे होंगे जहां पर चाइनीज गवर्नमेंट ने अपने ही बैंक्स के बाहर टैंकों की तैनाती कर दी है। और टैंकों की तैनाती इसलिए की गई है कि इस बैंक के जो डिपॉजिटर्स हैं, इस बैंक के जो खाता धारक हैं, वो बैंक के अंदर ना जा सके। आइए समझते हैं कि पूरा मामला क्या है, बिकॉज काफी समय से न्यूज में चल रहा है कि चाइना के अंदर बैंकिंग क्राइसिस चल रहा है और चाइना का रियल एस्टेट सेक्टर भी कहीं ना कहीं बहुत ज्यादा डिमोलिश हुआ है, नीचे जाता जा रहा है। पूरा इंसिडेंट जानने की कोशिश करते हैं। देखिए, चाइनीज गवर्नमेंट के अगर मैं इतिहास की बात करूं, हिस्ट्री की बात करूं या कम्युनिस्ट पार्टी के इतिहास की बात करूं, तो शुरुआत से ही उनका एक नेचर रहा है कि लोगों की आवाज को दबाया जाता है, वो भी बहुत ही ब्रूटल और पावरफुल तरीके से। जैसे कि 1989 का तियानमेन स्क्वायर इंसिडेंट आपको याद होगा, ये पिक्चर काफी ज्यादा फेमस हुआ था कि जब चाइना के स्टूडेंट्स के ग्रुप्स ने चाइना के अंदर एक डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट की मांग करी तो वहां की सरकार ने इस प्रदर्शन को भी बहुत ही ब्रूटल तरीके से दबाया था। काफी लोग इस प्रदर्शन के अंदर मारे भी गए थे। ऐसा ही ये सेम पिक्चर इंसिडेंट देखने को मिला है 2022 के अंदर। मतलब 1989 के अंदर भी चाइनीज गवर्नमेंट टैंकों का ही यूज कर रही है, पावर का यूज कर रही है लोगों की आवाज को दबाने के लिए, और आज भी कहीं ना कहीं वही चीज की जा रही है। दोनों में सिमिलैरिटी ये है, वो है कम्युनिस्ट गवर्नमेंट, वहां की सरकार। देखिए, किसी भी कम्युनिस्ट गवर्नमेंट के साथ सबसे बड़ी समस्या यह होती है कि सरकार जो है वो सर्वोपरि हो जाती है और लोगों की आवाज को दबाया जाता है। चलिए जानते हैं कि पूरा इंसिडेंट क्या है। बहुत टाइम पहले से चाइना के अंदर बैंक्स के बाहर काफी ज्यादा प्रोटेस्ट किए जा रहे हैं। ये प्रोटेस्ट क्यों हो रहे हैं, इनका रीजन क्या है, इसी को आज हम जानेंगे। और ये सिर्फ एक एरिया के अंदर नहीं है, काफी सारे बैंक्स के बाहर ये सारे प्रोटेस्ट किए जा रहे हैं। और ये एक दो दिन पहले की बात नहीं है, लगभग अप्रैल से ये प्रोटेस्ट होना स्टार्ट हो गए हैं। चलिए शुरुआत करते हैं कि ये चीजें स्टार्ट हुई कहां से। ये चीजें स्टार्ट हुई है बेसिकली हेनान प्रोविंस जो कि चाइना के अंदर है, और इसी प्रोविंस के अंदर से ये प्रॉब्लम स्टार्ट हुई है बेसिकली, जिसके बाद चाइनीज गवर्नमेंट को अपने ही बैंक्स के बाहर टैंकों की तैनाती करनी पड़ी है। हैनन प्रांत के बाद आप याद रखिएगा, यहां पर दो प्रोविंसेस की यहां पर मैं बात कर रहा हूं। पहला प्रोविंसेस जो है वो यहां पर है हैनन, और दूसरा यहां पर आएगा लियाओनिंग प्रोविंस। इन दोनों प्रोविंसेस के अंदर ये प्रॉब्लम धीरे-धीरे बढ़ती जा रही है कि बैंक्स के बाहर लोग डिमांड कर रहे हैं। अब समस्या क्या है, प्रॉब्लम क्या है, उसे जानते हैं। अगर बात की जाए यहां पर न्यूज़पेपर्स की तो China deploys tank to prevent people from withdrawing money from crisis hit banks. Green reminder of Tiananmen Square incident, Tiananmen Square 2 tanks roll out protect banks in Henan as Chinese financial crisis worsen. अब क्या प्रॉब्लम है, क्या चाइनीज क्राइसिस हो गए हैं, प्रॉब्लम क्या आई है, उसे समझते हैं। हैनन प्रांत जिसके बारे में हमने बात करी, जिसका मैप अभी मैंने आपको दिखाया था, बेसिकली ये प्रांत के अंदर रूरल एरिया थोड़ा सा ज्यादा है, दैट मींस ग्रामीण क्षेत्र ज्यादा है। जैसे हमारे बैंकिंग सिस्टम के अंदर रूरल बैंक्स होते हैं, कोऑपरेटिव बैंक्स भी होते हैं, वैसे ही चाइना के बैंकिंग सिस्टम के अंदर भी रूरल बैंक्स का और कोऑपरेटिव बैंक्स का सिस्टम है। अब हुआ यह है कि हैनन प्रोविंस के मेजरली इन चार बैंक्स ने, चारों बैंक्स के मैं बात करूं जो कि ये चार बैंक हैं, इन चारों बैंकों ने अपने ही खाता धारकों के अकाउंट को फ्रीज कर दिया है। मतलब मान लीजिए कि मेरा अकाउंट इन चारों बैंक्स में से किसी बैंक में है, जब मैं इन बैंक्स के अंदर जाता हूं तो ये बैंक कहते हैं कि आप अपना पैसा नहीं निकाल सकते। और ये चीज अभी से नहीं चल रही है, अप्रैल की शुरुआत से ही इन्होंने अपने अकाउंट धारकों को यह कह के टालना स्टार्ट कर दिया था कि बैंक्स के अंदर भी मेंटेनेंस चल रहा है। जब काफी टाइम इस चीज को हो गया कि मेंटेनेंस इतने टाइम से चल रहा है, अप्रैल मई जून ये सारा टाइम हो गया, तो ग्राहकों को ये चीज पता लगी कि कुछ ना कुछ यहां पर गड़बड़ है और इसीलिए लोगों का गुस्सा फूटने लगा और इन बैंक्स के बाहर अपने पैसे को निकालने की होड़ लग गई। अब देखिए यहां पर जो स्थिति बन रही है इन बैंक्स के साथ कि लोग अपना पैसा निकालना चाह रहे हैं, उस स्थिति को कहा जाता है बैंक रन। नाम से ही आपको क्लियर हो रहा होगा बैंक रन। जब लोगों का भरोसा अपने बैंक से उठ जाता है, ऐसा फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन जिसपे पूरे देश की इकोनॉमी टिकी होती है, आपका और मेरा पैसा जितना भी सेविंग्स है वो हम सारी चीजें बैंक के अंदर जमा करते हैं। किसी भी देश की फाइनेंशियल बैकबोन की अगर मैं बात करूं तो वो उसका बैंकिंग सिस्टम ही होता है। तो जब देश के लोगों को इन बैंकिंग सिस्टम के ऊपर भरोसा नहीं होता है तो वो अपना सारा पैसा लेने के लिए बैंक की तरफ भागते हैं और वो चाहते हैं कि इन बैंक से अपना सारा पैसा निकाल लिया जाए, बिकॉज उन्हें लगता है कि बैंक सब पैसा रखने के लिए सेफ जगह नहीं है। और इसी स्थिति को कहा जाता है यहां पर बैंक रन। और ये बैंक रन की सिचुएशन चाइना के इन चार बैंक्स के अलावा बहुत सारे बैंक्स में बन गई है और ये स्थिति काफी टाइम से बनती जा रही है। और लास्ट टाइम पे 10 जुलाई को हमने देखा था कि बहुत ही ब्रूटल तरीके से इन बैंकिंग प्रोटेस्ट को चाइनीज गवर्नमेंट ने या वहां की सरकार ने दबाने की कोशिश करी थी। चलिए जानते हैं कि ये पूरा मामला क्या है। इन चारों बैंक का एक कॉमन शेयर होल्डर कंपनी थी, वो थी हैनन न्यू फॉर्चून ग्रुप, और इसी ग्रुप को, इसी कंपनी को इस फ्रॉड का मेन अक्यूज माना जा रहा है। इस ग्रुप ने किया यह कि चाइना के इन चारों बैंक्स को अपने इन्फ्लुएंस में ले लिया, यहां के कर्मचारियों को, यहां के एडमिनिस्ट्रेशन को, सारे लोगों को इस कंपनी ने अपने इन्फ्लुएंस में लिया। अब चाइना में एक पॉलिसी चलती है कि कोई भी रूरल बैंक अपने डोमेस्टिक एरिया के बाहर ना तो लैंडिंग कर सकता है और ना ही लोगों का पैसा डिपॉजिट कर सकता है। बट हाँ, ऑनलाइन पेमेंट गेटवे के थ्रू या थर्ड पार्टी पेमेंट गेटवे के थ्रू ये पैसा डिपॉजिट किया जा सकता है। इसी बात का फायदा इस कंपनी ने उठाया और लोगों को उकसाया कि वो इन बैंक्स के अंदर अपना पैसा डिपॉजिट करें ऑनलाइन प्लेटफॉर्म के थ्रू। अब आपको यहां पर लग रहा होगा कि लोग कैसे मान गए इन बैंक्स में पैसा डिपॉजिट करने के लिए। देखिए, यहां पर इन्होंने कई सारी लुभावनी स्कीम्स का लोगों को लालच दिया। जैसे चाइना के किसी कॉमन बैंक में अगर डिपॉजिट पे 2.4% का इंटरेस्ट दिया जा रहा है तो इन बैंक्स ने प्रॉमिस किया कि हम आपको 4.5% तक का इंटरेस्ट रेट देंगे। जब लोगों ने देखा कि इंटरेस्ट रेट काफी अच्छा है तो लोगों ने online third party online gateway के थ्रू इन बैंक्स में अपना पैसा जमा करना स्टार्ट कर दिया। बट ये पैसा इन बैंक्स में जा ही नहीं रहा था, ये पैसा जा रहा था इस कंपनी के पास। जब अप्रैल के बाद इन बैंक्स ने अपने ही ग्राहकों को पैसा देने से मना कर दिया, उनको टाला जाने लगा, तो लोगों का गुस्सा धीरे धीरे बढ़ता गया और बाद में पता लगा कि ये एक बहुत बड़ा फाइनेंशियल फ्रॉड है। बट क्या हम इस चार बैंक्स के बारे में यहां पर बात कर रहे हैं? जी नहीं, चाइना के लगभग आधे बैंक फाइनेंशियल क्राइसिस से जूझ रहे हैं। जो बैंक्स हैं लोग उनका पैसा वापस नहीं दे रहे हैं, बैंक्स के पास पैसे की कमी हो रही है। आइए जानते हैं मामला क्या है। देखिए, ये एक बहुत बड़ी बात है कि चाइना की इस क्वार्टर की जो इकोनॉमिक ग्रोथ है वो सिर्फ 0.4% ही हुई है, जो कि काफी ज्यादा कम है। इसके कई सारे रीजन है। जैसे हमारे देश में बैंकिंग को रेगुलेट करने के लिए अथॉरिटी होती है, वैसे चाइना के अंदर भी वहां की बैंकिंग को रेगुलेट करने की अथॉरिटी है China banking and insurance regulatory commission. तब चाइना एक कम्युनिस्ट सरकार होने के कारण वहां पर हर जगह नाम के लिए सिर्फ प्राइवेट कंपनीज होती है, नाम के लिए प्राइवेट बैंक्स होते हैं, बट हर कंपनी हर बैंक के अंदर सरकार का दबदबा सबसे ज्यादा यहां पर होता है। तब एक किसी कम्युनिस्ट पार्टी के अंदर जब सरकार का दबदबा ज्यादा होगा, किस कम्युनिस्ट देश के अंदर जब सरकार का दबदबा बहुत ज्यादा होता है, तो पॉलिटिशियंस का जो पावर है वो उस देश के अंदर काफी बढ़ जाता है। और यही एक मेजर रीजन है कि बैंक्स के अंदर भी पॉलिटिशियंस का दबदबा यहां पर काफी ज्यादा है। जिस हैनन फॉर्चून ग्रुप की हमने यहां पर बात करी थी, हो सकता है वो भी किसी ना किसी पॉलिटिशियन का ही कंपनी हो। तो ये बहुत सारी चीजें। इसके अलावा इन क्राइसिस का एक मेजर रीजन यहां पर है चाइना की रियल एस्टेट इंडस्ट्रीज का नीचे आ जाना, चाइना के रियल एस्टेट क्राइसिस। आपको ये जान के हैरानी होगी कि चाइना की 20 टू 25% जीडीपी रियल एस्टेट के ऊपर डिपेंड करती है। जी हां, चाइना के 70% लोग, लगभग 70% लोग रियल एस्टेट के अंदर इन्वेस्टमेंट करते हैं। और रियल एस्टेट इंडस्ट्री का सडनली नीचे आ जाना यह भी एक बहुत बड़ा रीजन है चाइना के फाइनेंशियल क्राइसिस का। साल भर पहले जब चाइना की रियल एस्टेट की एक बहुत बड़ी कंपनी एवरग्रेड ग्रुप ने अपने आप को डिफॉल्टर घोषित कर लिया, उसके बाद से चाइना के अंदर रियल एस्टेट के प्राइसेस कम होने लगे, जिसका इफेक्ट वहां के बैंकिंग सिस्टम के ऊपर दिखा। चलिए इसको एग्जाम्पल के थ्रू हम समझते हैं।
हमारे देश की तरह किसी भी एक मिडिल क्लास परिवार की एक बहुत बड़ी इच्छा होती है कि उनका एक खुद का घर हो। चाइना के अंदर भी यही चीज होती है और वहां पर जितनी भी रियल एस्टेट कंपनी है वो इन लोगों की जरूरत को पूरा करने का काम करती है। और चाइना के अंदर प्रॉपर्टी के रेट काफी ज्यादा होने के कारण चाइना में लोग रियल एस्टेट में इन्वेस्टमेंट करना भी काफी ज्यादा पसंद करते हैं। बट यहां पर एक रूल होता है कि घर के बनने से पहले ही उस घर को लोग खरीद लेते हैं। That means घर अभी बना नहीं है, जमीन सिलेक्ट करी है और ये दे दिया जाता है कि अगर ये बिल्डिंग बनेगी तो इस बिल्डिंग में ये फ्लैट आपका होगा। अब इसके लिए लोग लेते हैं बैंक से लोन और देते हैं किसको पैसा, इन कंपनीज को। ये कंपनीज भी अपने खर्चे के लिए उन बैंक से लोन लेती है। बट जैसे ही रियल एस्टेट इंडस्ट्री धीरे धीरे डाउन होती गई तो यहां पर चीजों के प्राइसेस, घरों के प्राइसेस कम होने लगे। अब यहां पर मान लीजिए कि इस पर्सन ने कोई घर 50 लाख रुपीस के अंदर परचेस किया था और उसी घर की कीमत आज के टाइम पे हो गई है 30 लाख। तो ये पर्सन ने अपनी ईएमआई देना ही बंद कर दी। उसे लगा कि जिस घर की मैं ईएमआई पे कर रहा हूं वो घर अभी तक बना भी नहीं है और उस घर की कीमत ऑलरेडी इतनी कम हो गई है तो मैं ईएमआई क्यों पे करूं अपनी। अब इसका सीधा नुकसान झेलना पड़ता है इन कंपनीज को भी और इस बैंक को भी, बिकॉज बैंक के पास पैसा नहीं आ रहा है। जब बैंक इन कंपनीज के पास जाती है कि आप भी अपना पैसा चुकाइए, बिकॉज इन कंपनीज ने भी बैंक से पैसा लिया है, तो ये कंपनीज कहती है कि हमें कस्टमर पेमेंट ही नहीं कर रहे हैं, रियल एस्टेट इंडस्ट्री डाउन चल रही है, तो बैंक्स के पास ना तो यहां से पैसा आ रहा है ना ही यहां से पैसा आ रहा है। तो यहां पर एक साइकिल क्रिएट हो जाती है। और चाइना के अंदर हुआ यही है कि लोगों ने अपने मॉर्टगेज की ईएमआई देने से मना कर दिया है। लोग जो है वो अपनी ईएमआई पे नहीं कर रहे हैं। ये भी एक बहुत बड़ा रीजन है और इसका पूरा लोड आ रहा है बैंक्स के ऊपर और बैंक्स का एनपीए बढ़ता जा रहा है। आपने वर्ड सुना होगा एनपीए। कोविड नाइनटीन के बाद भारत के अंदर भी, हमारे बैंकिंग सिस्टम के अंदर भी एनपीए का बोझ धीरे धीरे बढ़ता गया। तभी एनपीए होता क्या है? एनपीए का मतलब होता है नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स, मतलब कोई ऐसा लोन जो कि ले तो लिया है किसी व्यक्ति ने या किसी कंपनी ने, बट वो उसको चुका नहीं पा रहा है एक सर्टेन पीरियड ऑफ टाइम के बाद ही, ना ही उसकी ईएमआई चुका पा रहा है ना ही प्रिंसिपल चुका पा रहा है। ऐसे लोन को कहा जाता है, ऐसे एसेट्स को कहा जाता है एनपीए, नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स। और बैंक के लॉस के अंदर क्रिएट की जाती है बिकॉज आपने लोन तो दे दिया है बट आप उस लोन की भरपाई नहीं कर पा रहे हैं। और किसी भी कंट्री की बैंकिंग सिस्टम उस कंट्री की सबसे बड़ी बैकबोन होती है। और एनपीए का ये जो चक्रव्यूह है इसके अंदर चाइना भी धीरे धीरे गिरता जा रहा है, तो ये भी एक मैटर है। उसके अलावा चाइना की जीरो कोविड पॉलिसी, आपने सुना होगा चाइनीज गवर्नमेंट ने जीरो कोविड पॉलिसी लागू कर दी है।
किसी भी एरिया में अगर एक भी केस मिलता है तो उस पूरे एरिया को बंद कर दिया जाता है। इससे होता यह है कि वहां की इकोनॉमी के ऊपर काफी ज्यादा असर होता है। जितनी इकोनॉमी चाइना की कोविड के बाद बढ़नी चाहिए थी उतनी इकोनॉमी चाइना की बढ़ नहीं रही है। तो जीरो कोविड पॉलिसी ये भी एक बहुत बड़ा रीजन है चाइना के अंदर जो अभी काफी टाइम से फाइनेंशियल क्राइसिस चल रहे हैं उसका। अब सवाल ये उठता है कि क्या ये क्राइसिस बहुत मेजर है, क्या चाइना की इकोनॉमी डूबने वाली है, क्या चाइना डाउनफॉल चला जाएगा? जी नहीं, चाइनी, चाइनीज इकोनॉमी दुनिया की सेकंड लार्जेस्ट इकोनॉमी है और ये इकोनॉमी काफी मजबूत है। देखिए, किसी ऐसी कंट्री के अंदर जहां पर उनकी पॉपुलेशन ज्यादा होती है वहां पर कोई छोटा सा क्राइसिस का इफेक्ट भी काफी ज्यादा पड़ता है। बट ऐसी कंपनी या सॉरी ऐसी कंट्रीज जो है वो रिकवर भी बहुत जल्दी कर लेती है। जिन कंट्रीज का पॉपुलेशन ज्यादा होता है वहां पर छोटा क्राइसिस भी बहुत बड़ा दिखता है और वो रिकवर भी उस पीरियड से काफी जल्दी कर लेती है। चाइना की इकोनॉमी काफी स्ट्रांग है, चाइनीज इकोनॉमी ट्रिलियंस के अंदर है और जो एनपीए इनका बढ़ रहा है वो सिर्फ कुछ बिलियन है, लगभग 83 बिलियन के लगभग एनपीए की यहां पर बात की जा रही है। और चाइनीज इकोनॉमी की बात की जाए तो वो डबल डिजिट के अंदर ट्रिलियन में होती है। तो यहां पर चाइनीज गवर्नमेंट इन सारी चीजों को बहुत अच्छे तरीके से मैनेज कर सकती है। और शी जिनपिंग जो कि इस चीज के अंदर लगे हुए हैं कि वो तीसरी बार भी राष्ट्रपति बन जाए, वो इस टाइम पर चाइना में किसी भी ऐसे क्राइसिस को आने नहीं देना चाहेंगे। तो देखते हैं आगे चाइना में क्या होता है, बट अभी के लिए ये सारी चीजें चाइना के अंदर चल रही हैं। I hope आप इस चीज को समझे होंगे कि इकोनॉमिकल क्राइसिस जो है वो हर कंट्री के अंदर आते ही रहते हैं। वैसे ही कुछ क्राइसिस हम चाइना के अंदर भी देख रहे हैं। अगले टॉपिक के अंदर मैं आपसे मिलता हूं बेटा। जय हिंद, जय भारत।